भारत एक क्रिशी प्रधान देश है, प्राचीन काल से आज तक भारत की 70 प्रतिशत आवादी क्रिशी पर निर्भर रही है। भारत के अर्थशाष्ट्र में दो क्षेत्र कारे रत थे, संगठित व असंगठित। संगठित क्षेत्र वासी शहरों में बस गए, लेकिन असंगठित क्षेत्र वासी गावों में बस गए। लेकिन मौजूदा भारतिय अर्थशाष्ट्र में पून्जिवादी अर्थव्यवस्था टैंड आने से असंगठित क्षेत्र को मरने दिया जा रहा है। छोटे लगू उध्योग धन्धे समाप्थ होने दिये गए। नतीजतन घोर बेरोजगारी वर नौकरियों की समस्या सामने आखड़ी हुई है। आज का पून्जिवाद भारत की क्रिशी पर निगाह गड़ाय हुए है। अगर ऐसा हो गया तो ये भारत के लिए वो समस्याए खड़ी कर देगा जैसा आज तक कभी संभव नहीं हो पाया। भारत इन सभी समस्याओं से सफलता तभी पार पाएगा जब हमारी अर्थव्यवस्था का मूल आधार क्रिशी बरकरार रहेगा। ये भारत को जोड़े रखने का एक बहुत बड़ा कारण था और आगे भी रहेगा। अगर हम प्राचीन काल में भारत की अर्थव्यवस्था को गौर से समझे तो हमें असंगर्थित क्षेत्र का महत्व समझ में आएगा। मौर्य काल में अर्थव्यवस्था क्रिशी, पशुपालन और इससे सम्बंदित गतेविधियों पर आधारित थी इस दोरान व्यापार भी किया जाता था, भूमी पर राजा का अधिकार होता था, इस प्रकार की भूमी को सीता कहा जाता था इस भूमी पर क्रिशी कार्य करने के लिए दास अत्वा कर्मकारों को नियुक्त किया जाता था कई क्षेत्रों में राज्य की ओर से सिचाई का समुचित प्रबंध किया गया था जिसे सेटु बंध कहा गया इन क्षित्रों में राज्य द्वारा सिचाय की सुविधा प्रदान की जाती थी उन क्षित्रों से राज्य उत्पादन का एक बटा छे हिस्सा करके रूप में प्राप्त करता था इसके अतिरिक्त इस काल में धातु उद्योग, चमडा उद्योग, शराब उद्योग, जहाज रानी उद्योग और शधी उद्योग आधी प्रसिद्ध थे मौर्य काल में रेशम का आयात चीन से किया जाता था काशी, बंग, पुंडू, कलिंग और मालवा सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध, बंग का मलमल विश्व प्रसिद्ध था प्राचीन भारत की अर्थव्यवस्था क्रिशी आधारित थी असंगठित छेत्र आत्म निर्भर था, उस पर कोई कर नहीं था यही कारण था कि उस काल में भारत की जीदीपी 25 से 33 से अथिक रहती थी देश को संगठित रखने के लिए ये अत्यनत आवश्यक है कि क्रिशीव असंगठित क्षेत्र को जिंडा रखा जाए